नमस्कार, yog journey में मैं madhu choudhary आपका स्वागत करती हूँ। आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ दो ऐसी चीज़ें जो 40 की उम्र के बाद बहुत ज़रूरी है। ये आपके खून की शुद्धि करता है, आपके लीवर का डिटॉक्सिफिकेशन करता है, शरीर के सारे अंग एकदम चुस्त दुरुस्त रहते हैं, चेहरे पर एक शानदार सा ग्लो आ जाता है। ये आपके गर्भाशय को मजबूती देगा, आपके प्रजनन तंत्र को स्वस्थ बनाएगा। पहली चीज़ है एक ऐसा फल जिसकी तुलना अमृत से की गई है। कब्ज, मोटापा, पेट में गैस होना, ब्लोटिंग होना, बढ़े हुए कोलेस्ट्रॉल के लिए, हार्ट के लिए, आपकी आंखों की रोशनी, आंखों की चमक को बढ़ाता है, ब्लड शुगर लेवल को कंट्रोल करने में आपकी मदद करेगा। काले लंबे घने बाल हर किसी की चाहत होती है। आपकी स्किन एकदम कसावट भरी, चमक से भरी हुई, दमकती हुई नजर आएगी। पेड़ों में दर्द होना, क्रैम्प्स आना, पीरियड्स कम या ज्यादा होना, यूरिनरी इन्फेक्शन होना, इन सब समस्याओं के लिए आपको आंवले का सेवन जरूर करना है। बहुत ज़्यादा ब्लीडिंग होने के कारण महिलाओं में एनीमिया की समस्या हो जाती है, खून की कमी हो जाती है, उसके लिए भी आपको आंवला ज़रूर खाना चाहिए। आंवला फर्टिलिटी को बढ़ाने में भी बहुत मददगार होता है, तो जो लोग कंसीव नहीं कर पा रहे हैं उन्हें ज़रूर आंवले का सेवन करना है। सुबह सुबह खाली पेट एक चम्मच आंवला जूस, एक चम्मच एलोवेरा जूस, उसे एक गिलास पानी में घोलकर इसे पी लें। आंवले का जूस अवेलेबल नहीं है तो आंवले का चूर्ण भी यूज़ कर सकते हैं। आंवले का सेवन आपकी इम्यूनिटी को कई गुना बढ़ा देता है। ये आपके खून की शुद्धि करता है, आपके लीवर का डिटॉक्सिफिकेशन करता है। एक आंवला रोजाना आपको हजारों बीमारियों से दूर रखेगा। तो ये तो हो गई खाने की बात। और दूसरी जो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है कि आपको रोजाना अनुलोम विलोम प्राणायाम करना है। आइए कुछ देर मेरे साथ अनुलोम विलोम का अभ्यास करें ताकि आप इसे रोजाना ठीक तरीके से कर पाएं। वायु मुद्रा बना लेंगे, यानी जो आपकी इंडेक्स फिंगर है उसको थंब के बेस पर लगाना और थंब से उस उंगली को दबा देना। अब इस तरह से अपने अंगूठे और बीच वाली उंगली से आपको अपने नॉस्ट्रल्स को कंट्रोल करना है। अपने राइट नॉस्ट्रल को बंद कर देंगे, लेफ्ट से सांस भरेंगे, आंखें बंद कर लें, राइट से सांस बाहर छोड़ें, राइट से सांस भरें और लेफ्ट से छोड़ दें। फिर से लेफ्ट से सांस लेना, राइट से छोड़ना, राइट से सांस लेना और लेफ्ट से छोड़ देना।
जब अनुलोम विलोम प्राणायाम आप सही तरीके से करते हैं तो ये आपके शरीर में कमाल का असर दिखाता है। वात, पित्त और कफ में बैलेंस लेकर आता है, आपके मन को शांत करता है, शरीर में जो हार्मोनल इम्बैलेंस है उसे ठीक करता है, पीरियड से जुड़ी जितनी भी समस्याएं हैं उनमें बहुत लाभ मिलता है। समय नहीं मिलता है तो पंद्रह मिनट जल्दी उठें, लेकिन ये आपको करना ही होगा। अगले वीडियो में फिर किसी इंपॉर्टेंट टॉपिक के साथ आपसे फिर मुलाकात होगी। तब तक हमेशा प्रसन्न रहें, अपना ख्याल रखें। नमस्कार।